मद्ध प्रदेश में अतिती सिक्षक किसानों के मुद्धे पर लगातार कॉंग्रेस हमलावर है और अब एक और नया आंदोलन की जिम्मिदारी PCC चीव जीतु पटवारी ने NSY और यूद कॉंग्रेस को दिये सर कल जसरीके से अतिती सिक्षकों को लेकर एक बयान सामने आया उसके बाद अब आप सदबुद्धी आंदोलन चलाएंगे प्रदेश में भारती जनता पार्टी भाषण में गुरू परमपरा की बात करती है प्राचिम भारत के इतिहास की बात करती है गुरू का जो भारत के भविश के निर्मान की याचना और सरशना की बात करती है और असलियत में उनका अपमान करती है जब चुना हुए थे 2023 के तो जोती विदवानों के हक और अधिकार के लिए में सड़क पर आ जाओंगा सरकार गिरा दूआ गिरा दी शुराज जी ने उनके पक्ष में वयान दिया कि नियमित करना चाहिए जब चुना हो गए अतिती विदवान अतिती सिक्षक उन्हें बीजेपी को जिता दिया सरकार बना दी म हो नदो मुख्यमंत्री बन कंग deg awake कि आप कब जाधारी हो क्या सिक्षक कबजाधारी है आपकी गलती थी कि आपने इस्कूलों में लगा पार्टी जनता पार्टी का असली चेहरा केवल राजनितिक लाप के लिए बात करना और फिर सब को धोका देना उसमें सिक्षक भी है ये बताना है प्रदेश को हमारी यूथ विंग हमारी एने सुयाई युवा कांग्रेस सिक्षकों के पेर दो के पात्पूजन करेगी और इनको सदबुद्धी मिले उसके लिए प्रातना करेगी मैं मोहन यादोजी से मांग करता हूँ कि आप अभी इसी वक्त सिक्षा मंत्री का इस्तिफालो अन्य था प्रदेश के सिक्षकों से आप खुद माफी मांगो धन्यवाद जीदू पड़वारी हमारे साथ है और उनने कहा कि कॉंग्रेस के कारकरता सिक्षकों का पत्पूजन करेंगे और उनका सम्मान करने का काम करेंगे साथ ही मोहन सरकार से माफी मांगने की बात भी जीदू पड़वारी ने कही है विड़ जनलिस्ट मनी सेंगर के साथ न्यूसिटीन के लिए भूपाल से वासु चोरे